हेलो एवरीवन, दोस्तों आप लोगों को एग्जाम की पढ़ाई तो करनी है, साथ में एक काम और करते रहना पड़ेगा, जो कि आपका जो Mail Box है ना, अब आप उसको चेक करते रहो, क्योंकि किसी भी टाइम आपका एग्जाम सेंटर बदला जा सकता है। तो आप लोगों को अपना Mail Box बार-बार चेक करते जाना है, राइट। अब बच्चों के पास पढ़ाई के साथ-साथ मेल चेक करने का काम भी आ गया है। तो अभी तो हम थोड़े दिन पहले स्टूडेंट्स को कह रहे थे भाई अब आप सोशल मीडिया से दूर हो जाओ, है ना, अब ज़्यादा सोशल मीडिया पे और इन पे मत रहो। अब आपको सोशल मीडिया पर तो चाहे आप जाओ या ना जाओ, अपना Mail Box बार-बार चेक करते जाना है। मेरे पास कुछ बच्चों का मेल मतलब मैसेज आया, फ़ोन भी आया कुछ बच्चों का, मतलब उस बच्चे को मेल भेजा गया है ICAI से एग्जाम सेंटर चेंज होने के कारण। उसमें स्टार्टिंग में लिखा है due to unavoidable circumstances, right. और उसका एग्जाम सेंटर थाने महाराष्ट्र से है वो, तो उसको दूसरी जगह पर थाने के अंदर ही सेंटर दिया है, ज़्यादा दूर तो नहीं दिया। और वो जो दूसरी जगह उसको सेंटर दिया ना डियर, मैंने जब उसका एड्रेस देखा उसमें लिखा हुआ था नियर मेंटल हॉस्पिटल, है ना, नियर मेंटल हॉस्पिटल। वो किसी बच्चे का मैसेज था। तो बच्चों का मेंटली वैसे ही हालत बहुत ख़राब है, क्योंकि अभी कोरोना का भी चल रहा है, एग्ज़ाम भी होने जा रहा है आप लोगों का, है ना, और बाकी क्लियरेंस भी अभी नहीं आया है ICAI की तरफ से कि आपका एग्ज़ाम ये लोग अभी, अ, दिसंबर जनवरी में करवाएंगे नहीं करवाएंगे, इस पर कोई क्लैरिटी नहीं है। बोल भी चुके हैं कि भाई आपका एग्ज़ाम हम नहीं करवाएंगे, ऐसा मुझे लगता है ICAI की तरफ से। तो दोस्तों आप लोग Mail Box है ना बार-बार चेक करते रहो। अच्छा, उस बच्चे का है ना शायद स्पाम में चला गया, वो इनबॉक्स की जगह स्पाम में चला गया, तो स्पाम को भी देखते रह, देख, देखते रहने का है। और ICAI के ऑफिशियल से हाथ जोड़कर निवेदन है कि साहब बच्चे वैसे ही बहुत कंफ्यूज हैं, तो अगर आप उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भी मैसेज कर दो। मुझे नहीं पता है कि मैसेज आया नहीं आया, कुछ बच्चों से मेरी बात हुई, उन्होंने बोला सर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर कोई मैसेज नहीं आया है। अगर वहां पर भी मैसेज चला जाएगा तो बेटर है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अभी अपना स्मार्टफोन भी बंद करके बैठे हैं, तो कम से कम टेक्स्ट मैसेज उनको हो जाए। बहुत सारे बच्चे शायद मेल भी चेक नहीं करते हैं, तो आप लोगों को अब बहुत ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है। कुछ बच्चों के साथ ऐसा भी हो सकता है कि एग्ज़ाम 21 से स्टार्ट हो जाए और एग्ज़ाम के बीच में आपको पता चले कि भाई आपका 3 या 4 पेपर यहाँ हो गया है, बाकी पेपर आपको दूसरे सेंटर पर जाकर देना है, तो ऐसा भी हो सकता है दोस्तों। तो आप लोगों को अब केवल एग्ज़ाम की तैयारी नहीं करनी है, आप लोगों को मेल्स वगैरह चेक करते जाना है, बार-बार Mail Box को देखना है, स्पाम को देखना है, अपने मैसेज वगैरह पढ़ते जाना है। कुछ भी हो सकता है, राइट, क्योंकि कोई भी रीजन हो सकता है एग्जाम सेंटर चेंज होने का, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा मेंटल प्रेशर है। तो आप सभी स्टूडेंट से, बच्चों से जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, छोटा सा रिक्वेस्ट है कि भाई आप लोग जो है थोड़ा मेंटल स्टेटस को बैलेंस रखो, है ना, और बिल्कुल तैयार हो जाओ अब एग्जाम के लिए, क्योंकि एग्जाम तो अब ये आपका लेकर ही मानेंगे, पक्की बात है। अच्छा, एग्जाम होना चाहिए, हमने कभी मना नहीं किया, लेकिन ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन मुझे कहीं नज़र नहीं आता दिख रहा है।
अच्छा दोस्तों, एक बात और बता दूं, कुछ बच्चों के मेरे पास फोन आए, वो बोल रहे हैं सर हमारा मान लो जो एग्जाम होता है हम ऑप्ट आउट कर लें क्या? तो मैं आपको बता दूं डियर, ऑप्ट आउट इतना जल्दी नहीं करना है आपको, लास्ट मोमेंट तक देखो आराम से, ऑप्ट आउट कभी भी कर सकते हो। और वैसे भी जब तक आप चार पेपर नहीं दोगे ना, आपका 50% एग्जाम नहीं माना जाएगा। चार पेपर पूरे होंगे तभी 50% एग्जाम कंप्लीट होएगा आपका, ठीक है। और अगर आपने फिफ्थ और सिक्स्थ और सेवेंथ पेपर में ऑप्ट आउट कर दिया ना, तो वो चार पेपर भी आई थिंक आपका खराब हो जाएगा, क्योंकि ऑप्ट आउट का मतलब है पूरा पूरा अटेम्प्ट ही ऑप्ट आउट हो गया आपका, राइट। तो आपका वो चार पेपर में अगर आप पास भी हो रहे होंगे एक ग्रुप में या कोई एग्जाम्पशन भी आ रहा होगा, तो आई थिंक वो भी ऑप्ट आउट हो जाएगा आपका। इस पर अभी क्लैरिटी नहीं आया है, इस पर क्लैरिटी आना चाहिए, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि वो बेनिफिट आपको मिलेगा। आपको सीधा ही फिर मई 2021 में ले, ले जाएंगे, है ना, ऐसा मुझे लगता है दोस्तों। और मैं आपको बता दूं, कुछ फाउंडेशन के बच्चे जो मई 2020 में एग्जाम नहीं दे पाए, उनका नवंबर 20 में एग्जाम है, वो कह रहे हैं सर हमारा मई 21 लग जाएगा क्या अटेम्प्ट? मुझे नहीं लगता दोस्तों। फाउंडेशन एग्जाम के बाद आपको 9 महीने का वेट करना पड़ता है, तो आई थिंक आपका नवंबर 21 ही रहने वाला है एग्जाम। अभी इस पर कोई क्लैरिटी इन लोगों ने दिया भी नहीं है, है ना। तो ये सारी बात थी, इसलिए मुझे वीडियो बनाना पड़ा। बाकी आप लोग जो है पढ़ाई करते रहिए, है ना। और मैं बता दूं, जो स्टूडेंट फाउंडेशन का एग्जाम देने जा रहे हैं अभी नवंबर 2020 में, फाउंडेशन एग्जाम खत्म होते ही मैं आप लोगों का टैक्सेशन का Batch Start कर दूंगा, वो भी यूट्यूब पर लाइव Batch Start करूंगा। आप लोग जो है चैनल पर बने रहिएगा, पूरा टैक्सेशन का लाइव बैच आप लोगों को यूट्यूब पर मैं स्टार्ट कर दूंगा फाउंडेशन परीक्षा के जस्ट बाद। और जो OLD SCHEME के स्टूडेंट है, चाहे वो IPCC वाले हों या फाइनल वाले बच्चे हों, उनके लिए ऑलरेडी मैंने GIFT CLASSES अनाउंस करी थी, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। आपको केवल 500 का एक्टिवेशन फी देना है, कंप्लीट फ्री है। आप मई 2021 के लिए तैयारी कर सकते हैं उन क्लासेस से। कंप्लीट मैंने ICAI स्टडी मटेरियल को फॉलो किया है। तो आप लोग पढ़ते रहिए और बार-बार अपना Mail Box चेक करते रहिए। अब यही काम है आप लोगों के पास, राइट। और अब मैं आपको नहीं बोलूंगा कि दूर रहना भाई, मोबाइल देखते रहना, कुछ भी हो सकता है। So all the best for exam. और जो भी आपके कंफ्यूजन्स हैं, कोई भी प्रॉब्लम है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं, है ना। और वीडियो को शेयर कर सकते हैं बाकी स्टूडेंट्स के साथ, ताकि वहां तक भी ये जानकारी पहुंच जाए। और लास्ट में एक ही बात बोलूंगा दोस्तों, जोश दिल में जगाते चलो, जोश को कम मत होने दो यार, जीत के गीत गाते चलो, ठीक है। Thank you so much for watching this video. Tata bye bye, फिर मिलते हैं दोस्तों। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.